तो दोस्तों आज है 14 नवंबर 2022 मार्केट के अंदर आज बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया अठारह पॉइंट पे लगभग 0.11% गिरावट के साथ। तो आज की डेट पे बहुत सारे शेयर के अंदर हमें गिरावट भी देखने को मिला, बहुत सारे शेयर के अंदर हमें तेजी भी देखने को मिला। स्पेशली अगर हम बात करें रेलवे सेक्टर की कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज जैसे कि RVNL आज की डेट पे 9% ऊपर जाके क्लोजिंग दिया और दूसरी ओर में अगर हम बात करें IRCON इंटरनेशनल आज लगभग आठ परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। साथ ही साथ अगर हम बात करें रेलवेज का दूसरे भी बहुत सारे कंपनीज है जैसे कि IRFC के अंदर भी आज हमें काफ़ी बढ़िया तेज़ी देखने को मिला, ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट ऊपर। IRCTC के अंदर भी लगभग डेढ़ परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। फिलहाल दोस्तों IRCTC का क्वार्टर टू का रिजल्ट अभी तक आउट नहीं हुआ, जब भी आउट होगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। अब दोस्तों एक एक करके हम इंडिविजुअली बात करेंगे, हमें ZOMATO के ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहला शेयर है हमारी लिस्ट में RVNL, जिसके अंदर आज लगभग 9% जो कि तेज़ी देखने को मिला और शेयर उसी लेवल के आसपास कहीं ना कहीं क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। साथ ही साथ दोस्तों आप अगर देखोगे RVNL का जो ऑल टाइम हाई है छप्पन रुपये पाँच पैसे, कहीं ना कहीं दोस्तों आज ही इसी लेवल पे टच करता हुआ नजर आया। दोस्तों आपको याद होगा आज से कुछ महीने पहले मैं आपको शेयर किया था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो कि स्टेक सेल करना चाहते हैं रेलवेज़ के अंदर, ऑलमोस्ट बारह हज़ार करोड़ का जो कि स्टेक सेल होगा। तो जिस वजह से अभी क्या हो रहा है कि ये जो सारे रेलवेज़ की कंपनी है, टोटल छः कंपनी लिस्टेड है, ये सारे कंपनीज के शेयर को पहले ऊपर की तरफ पुश किया जा रहा है, उसके बाद ठीक है जो प्राइस होगा बाद में उसके ऊपर डिस्काउंट में 15% 20% डिस्काउंट में उसके अंदर OFS लाया जाएगा। तो ये बहुत ही पुराने घिसे पिटे तरीका है, स्पेशली जो beginners उसे शायद मालूम नहीं है, जिनको मालूम है अच्छी बात है, जिनको मालूम नहीं है मैं आपको बोल रहा हूँ कि देखिए शेयर के अंदर बहुत ही ज़्यादा अनयूजुअल जो कि रिकवरी या अनयूजुअल हमें मूवमेंट देखने को मिला। जैसे कि देखिए एक महीने पे सैंतालीस परसेंट का रिटर्न। अब देखिए कंपनी का दो दिन पहले रिजल्ट आउट हुआ था लास्ट ट्रेडिंग वीक पे, नो डाउट कंपनी का रिजल्ट अच्छा आया था। अब देखिए उसके पहले से हमें इसका अंदर हमें तेज़ी देखने को मिल गया था। तो कंपनी का रिजल्ट इतना भी अच्छा नहीं आया कि इसके अंदर इतना भारी भरकम कोई मूवमेंट या कंपनी को इतना भी कोई बहुत बड़ा कोई ऑर्डर वगैरह नहीं मिला कि इतना ज़्यादा तेज़ी देखने को मिला। छः महीने की अगर हम बात करें अठहत्तर परसेंट का रिटर्न, जहाँ पे इसके पहले अगर आप देखोगे छः महीने का अगर आप इग्नोर करके इसके पहले देखिए छः महीने को इग्नोर करके देखिए शेयर के अंदर कोई इतना बहुत बड़ा तेज़ी भी इसके पहले हमें देखने को नहीं मिला था, बल्कि गिरावट ही देखने को मिला था। तो अचानक से ये जो मूवमेंट या अचानक से ये जो तेज़ी या मोमेंटम हमें देखने को मिला, इससे साफ साफ संकेत ये है कि RVNL के अंदर दोस्तों कभी भी OFS लाया जा सक-, जा सकता है। जो RVNL अकेले नहीं, बाकी जितने भी शेयर्स है रेलवेज का उसके अंदर भी दोस्तों यहाँ पे OFS आ सकता है। अब देखिए OFS जब आएगा ऑब्वियसली डिस्काउंटेड प्राइस में जो कि लाया जाएगा, तो जिस वजह से जो यहाँ पे इन्वेस्टर्स अभी बाई करेगा, मैं आप बोलूँगा यहाँ पे बुरी तरह फंस सकता है, क्योंकि अभी समझ लीजिए कि सब प्राइस जो भी चल रहा है प-, पचास पचपन के आसपास, तो इसी लेवल पे अगर आपने बाई कर लिया, बाद में पंद्रह परसेंट बीस परसेंट जो कि डिस्काउंटेड प्राइस में जो कि OFS लाया, तो डेफिनेटली उस केस में शेयर के अंदर गिरावट होगा और यहाँ पे आप बुरी तरह स्टक हो जाओगे, फंस जाओगे। तो जिस वजह से अभी ये जो तेज़ी देखने को मिला इसको देख के गलती से इन्वेस्ट मत करना। मैं सारे इन्वेस्टर्स को स्पेशली शेयर होल्डर को यहाँ पे बार बार जो कि रिक्वेस्ट करूँगा, रिकमेंड करूँगा कि आपके पास अगर शेयर है तो होल्ड करें, बट अभी फ्रेश पोजीशन मत बनाना।
तो RVNL के अंदर तो कोई बहुत बड़ा ऑर्डर नहीं मिला, बट IRCON इंटरनेशनल के ऊपर दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो आप देख सकते हो आज शेयर के अंदर लगभग आठ परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। साथ ही साथ देखिए शेयर आज की रेट में जहाँ पे हाई टच किया, मतलब चौवन रुपये पच्चीस पैसे, और आज की डेट पे जो हाई है वही दोस्तों इसका फिफ्टी टू एक्स हाई भी है। मतलब आज की डेट पे RVNL और IRCON अपना fifty two x high touch किया, मतलब एक न्यू हाई सेट किया। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे HDFC securities की तरफ से जो कि यहाँ पे कवर किया है IRCON इंटरनेशनल का जो रिजल्ट आउट हुआ था फ्राइडे के दिन मार्केट क्लोज हो जाने के बाद, उसके ऊपर बेस करके देखिए स्ट्रॉन्ग लॉन्ग टर्म आउटलुक। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो HDFC securities की तरफ से यहाँ पे पॉजिटिव भी रेटिंग दिया है, उसके साथ साथ लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने का भी रिकमेंड दिया। अब साथ ही साथ देखिए IRCON इंटरनेशनल, इसका अगर आप शेयर देखोगे लास्ट एक महीने पे तो देखिए शेयर सत्ताईस परसेंट के आसपास मूव कर चुका है। इवन अगर हम देखोगे छः महीने पे तो देखिए शेयर बीच में गिरा था जून जुलाई के टाइम पे ऑलमोस्ट पैंतीस छत्तीस के बाद, उसके साथ अगर हम कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट अड़तालीस परसेंट के आसपास शेयर रिकवर कर चुका है। ना केवल रिकवर किया बल्कि हर दूसरे दिन या हर रोज़ कंपनी अपना न्यू हाई को बना रहा है, फिर से तोड़ रहा है। तो ऐसे ही करते करते दोस्तों कहीं ना कहीं शेयर को एकदम से पुश किया जा रहा है। तो जिस वजह से मैं बार बार बोल रहा हूँ कि मार्केट के अंदर इतना भी तेज़ी आज की डेट पे नहीं था कि रेलवे सेक्टर के अंदर इतना तेज़ी देखने को मिला। ठीक है, जिस वजह से थोड़ा सा ध्यान से इन्वेस्ट करना, अगर इन्वेस्ट करना है तो मैं आपको बोलूँगा अभी ये सारे शेयर को थोड़ा बहुत इग्नोर कीजिए, बट अगर आपने पहले से इन्वेस्ट करके रख दिया तो उस केस में आप होल्ड कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी सही भी है और साथ ही साथ दोस्तों ऑब्वियसली पीएसयू कंपनी है, तो जिस वजह से आपको अच्छा खासा डिविडेंड भी मिल जाएगा। बात करेंगे IRFC, तो IRFC का भी हमने देखा था रिजल्ट आउट हुआ था, उसके बाद देखिए शेयर के अंदर आज हमें मूवमेंट देखने को मिला, तो IRFC का भी रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था। बात यह कि देखिए IRFC मार्केट के ऊपर लिस्ट हुआ था लास्ट ईयर पे, याद होगा आपको 2021 की मार्च के महीने के आसपास। उसके बाद देखिए शेयर के अंदर कोई खास हमें मूवमेंट देखने को नहीं मिला। जैसे कि देखिए शेयर लगातार गिरावट हमें देखने को मिला था, बट लास्ट एक से दो महीने के अंदर दोस्तों ऐसा कुछ जादू हो गया, ऐसा कुछ कुछ तो हो गया, मतलब आप देख सकते हो शेयर के अंदर अनयूजुअल तेजी देखने को मिला, अनयूजुअल मूवमेंट देखने को मिला। लास्ट कुछ डेढ़ दो महीने के भीतर उन्नीस परसेंट की रिकवर कर चुका है शेयर। तो इससे साफ साफ पता चल रहा है कि IRFC, जो कि IRFC के अंदर भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो कि OFS ला सकता है, और इसके अंदर तो दोस्तों मैं हंड्रेड परसेंट सही हूँ कि यहाँ पे OFS कभी भी ला जा सकते हैं, क्योंकि आज की डेट पे जो IRFC के अंदर गवर्नमेंट का स्टेक है वो लगभग eighty, eighty three percent, eighty six percent के आसपास है। तो जिस वजह से एक बहुत बड़ा स्टेक सेल हो सकता है IRFC के अंदर अप्रॉक्सीमेटली बीस से पंद्रह परसेंट के आसपास, क्योंकि देखिए सेबी का जो गाइडलाइंस है उसके अनुसार कोई भी कंपनी जब मार्केट के ऊपर लिस्ट होता है तो नेक्स्ट तीन साल के भीतर जो उसका प्रोमोटर का स्टेक है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो स्टेक है, उसको 75 परसेंट से नीचे लाया जाता है। तो जिस वजह से अभी ज़्यादा टाइम नहीं है, ऑलमोस्ट दो साल के आसपास होने जा रहा है। साथ ही साथ दोस्तों जो कि इस बार बजट पे भी हमने देखा था कि जब यहाँ पे प्रॉमिस किया गया था कि ऑलमोस्ट डाइवेस्टमेंट होगा, तो अभी नेक्स्ट बजट आने तक अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं है। फरवरी की फर्स्ट वीक पे बजट होता है जनरली, तो हाथ में अगर देखा जाए ढाई से दो महीने के आसपास ही है। तो जिस वजह से ये जो नेक्स्ट दो से ढाई महीने दोस्तों ये सारे शेयर के अंदर आपको एक बाय एक मतलब एक एक करके आपको जो कि OFS लाया जा सकता है। अब देखिए छः share market के ऊपर लिस्टेड है, मतलब IRCTC हो गया, रेलटेल हो गया, राइट्स हो गया, IRFC हो गया, उसके साथ साथ IRCON हो गया और RVNL हो गया। हो सकता है कि छः में से छः शेयर के अंदर ही OFS लाया गया, ये भी हो सकता है छः में से चार शेयर के अंदर भी OFS लाया गया, क्योंकि अगर देखा जाए दोस्तों राइट्स के अंदर भी काफ़ी तेज़ी देखने को मिला था।
बट IRCTC के अंदर कोई बहुत बड़ा तेज़ी, मतलब अनयूजुअल तेज़ी हमें देखने को नहीं मिला था कंपेयर टू ये सारे शेयर। तो जिस वजह से IRCTC के अंदर तो ऑलरेडी हमने देखा भी था, इसके पहले दो बार OFS ला चुका है। तो जिस वजह से IRCTC को छोड़ के हो सकता है कि ये जो बाकी शेयर है, चाहे RVNL हो गया, चाहे रेलटेल हो गया, चाहे I R या फिर IRFC हो गया या IRCON हो गया, इसके अंदर OFS लाने का पूरा पूरा चांस है। तो जिस वजह से मैं सबको बोल रहा हूँ, स्पेशली फ्रेश पोजीशन यहाँ पे जो बनाने की सोच रहे हैं कि अभी फ्रेश पोजीशन मत बनाना, क्योंकि शेयर काफ़ी रिस्की जोन पे पहुंच चुका है और लगातार आप देख ही सकते हो ये सारे शेयर, चाहे IRCON को उठा लीजिए एक महीने पे, ये शेयर आज की डेट पे ओवरबॉट जोन पे चल रहा है, चाहे आप RVNL को देख देख लीजिए यहाँ पे, तो ये भी आर एस इंडेक्स जो कि हाईली ओवरबॉट जोन पे पहुंच चुका है। तो कोई भी शेयर दोस्तों हमेशा के लिए ओवरबॉट जोन पे ना रह सकता और इसके पीछे जो रीज़न है मैं आपको होपफुली समझा पाया कि OFS लाने के पहले कोई भी शेयर को उठा के देख लीजिए, चाहे वो गवर्नमेंट कंपनी हो चाहे वो प्राइवेट कंपनी, तो उसको पुश किया जाता है शेयर प्राइस को, उसके बाद ही उसके ऊपर डिस्काउंटेड प्राइस में लिस्ट कराया जाता है, मतलब जो कि OFS लाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों ZOMATO लिमिटेड। तो आज की डेट पे ZOMATO के शेयर ऑलमोस्ट चार साढ़े चार परसेंट के आसपास गिरावट के साथ क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। तो बेसिकली कुछ दिन पहले हमने देखा था कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था और इस बार रिजल्ट देखिए नो डाउट कंपनी लॉस तो जरूर हुआ था, बट कंपनी की जो लॉस है वो काफ़ी हद तक रिकवर किया था, मतलब काफ़ी हद तक कम हो चुका है, ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट के आसपास कम। साथ साथ मार्जिन के अंदर भी थोड़ा बहुत हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला, पहले काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव था, आज थोड़ा कम नेगेटिव हो चुका है। तो उसके ऊपर बेस करके देखिए यहाँ पे जेफरीज की तरफ से जो कि रिकमेंडेशन दिया है ZOMATO के अंदर बाई करने के लिए, और जो टारगेट प्राइस दिया almost thirty percent sorry thirty eight percent ऊपर और सौ रुपये का टारगेट दिया। I think देखिए ये सारे जो ब्रोकरेज कंपनीज खुद स्टक यहाँ पे फंस चुका है बुरी तरह, क्योंकि हमने देखा कि ZOMATO जब लिस्ट हुआ था थ्री डिजिट में लिस्ट हुआ था, उसके बाद देखिए अचानक से गिरावट हुआ था। लास्ट छः महीने की बात करें share flat, even year till date की बात करें तो आप देख सकते हो फिफ्टी परसेंट शेयर क्रैश हुआ, डेढ़ सौ रुपये से सीधा आज की डेट में सत्तर रुपये में मिल रहा है शेयर। तो जिस वजह से ये जो बड़े ब्रोकरेज कंपनीज ये लोग भी खुद फंस चुका है। तो जिस वजह से यहाँ पे क्या कर रहा है, रिटेल इन्वेस्टर्स को बोल के कि बाइंग का रिकमेंडेशन देके उसको फंसाया जा रहा है। शेयर जैसे ऊपर आएगा तुरंत ये सारे जो इन्वेस्टर्स हैं, जो ब्रोकरेज कंपनीज हैं, तुरंत सेल करके निकल जाएगा। तो जिस वजह से आपको फंसना नहीं है, सिंपल सी बात है, कंपनी को पहले प्रॉफिट कमाने दीजिए, कंपनी को पहले प्रॉफिट कमाना आना चाहिए, उसके बाद ही दोस्तों आप इसमें इन्वेस्ट करना। हो सकता है कि उस टाइम पे शेयर ऊपर पहुंच गया, डजेंट मैटर, हमेशा सेफ एंड स्टेबल इन्वेस्टमेंट करना मैं हमेशा आपको रिकमेंड करता हूँ। बाकी दोस्तों IRCTC का रिजल्ट हो सकता है कि बहुत जल्दी आउट हो गया, मतलब हो जाएगा, तो उसके ऊपर भी आपको मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। फिलहाल वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।